नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं रक्त विकार को दूर करने के लिए आसान होममेड रेमेडीज़ के बारे में। रक्त विकार यानी कि खून में कोई भी दोष हो उसको आप दूर कर सकते हैं किन औषधियों के द्वारा, वो भी होममेड रेमेडीज़ जो कि आसानी से आपको अपने आसपास ही मिल जाए। आइए जानते हैं। सबसे पहले तो नीम की छाल का काढ़ा पीने से रक्त शुद्ध हो जाता है। ये बेहद ही सस्ती और आसान औषधि है जो कि बेहद फायदेमंद है। इसके अलावा सनाय, धनिया, गुड़ हर एक को दो दो तोला और वायवी डंग छः माशा 250 ग्राम जल में मिला करके सेवन करने से रक्त साफ हो जाता है। तांबे के बर्तन में रखा हुआ बासी जल पीने से रक्त शुद्ध होता है। चैत्र मास में नीम की कपोलें घोट करके पीने से रक्त विकार एवं वात पित्त कफ के दोष मिट जाते हैं। अजवाइन, चिरायता और हरड़ की छाल प्रत्येक को डेढ़ डेढ़ तोला जल के साथ लेने से रक्त शुद्ध हो जाता है। इसके अलावा नींबू रक्त शुद्ध करता है। नींबू की फाँक को गर्म पानी में, यानी कि पानी चाय की भांति गर्म होना चाहिए, दिन में तीन बार हर रोज पीना चाहिए, इससे काफ़ी लाभ मिलता है। नारंगी रक्त की सफाई करती है, इसलिए इसका सेवन आप करें। मौसमी का रस रक्त शोधक है तथा चर्म रोगों में काफ़ी लाभकारी भी है। रक्त विकार, फोड़े, फुंसी एवं खुजली के कष्ट में निरंतर चार सप्ताह तक दोपहर में 250 ग्राम अमरूद खाएं। इससे पेट साफ होगा, बढ़ी हुई गर्मी दूर होगी, रक्त साफ होगा और फोड़े फुंसी एवं खुजली ठीक हो जाएगी। शहतूत के सेवन से शुद्ध रक्त उत्पन्न होता है, ये बेहद ही कारगर औषधि है। बेर भी रक्त को शोध करता है, यानी कि शुद्ध करता है, रक्त शोधक कहलाता है, इसलिए इसका भी सेवन आप कर सकते हैं। रक्त विकार और शरीर की खुश्की पालक के सेवन से दूर होती है, इसीलिए आप पालक का सेवन अवश्य करें। फूल गोभी में क्षारीय तत्व होते हैं। गोभी में पाया जाने वाला सल्फर और क्लोरीन का मिश्रण म्यूकस मेम्ब्रेन यानी कि श्लेष्मिक झिल्ली और आंतों की सफाई करता है। ये सब क्षार शरीर एवं रक्त को साफ करते हैं। फूल गोभी के सेवन से चर्म रोग, गैस, नाखून एवं बालों के रोग नष्ट होते हैं। ग्वार पाठे का ताज़ा रस पाँच चम्मच, शहद दो चम्मच और आधे नींबू का रस मिलाकर के दिन में दो बार सुबह शाम पीते रहने से पेट के रोग ठीक हो जाते हैं। यह रोग रक्त शोधक एवं शक्तिवर्धक भी है। 60 ग्राम करेले का रस निरंतर कुछ दिनों तक सेवन करने से शरीर का दूषित रक्त साफ हो जाता है। सेम में भी रक्त शोधक गुण भरपूर मात्रा में होते हैं। परवल का साग खुजली, कोढ़, रक्त विकार, आँखों के रोग एवं कृमिनाशक है। पुराने ज्वर में यह बहुत ही लाभदायक होता है, इसलिए इसका भी सेवन आप करेंगे तो आपका रक्त शुद्ध हो जाएगा, यानी कि रक्त विकार को ये दूर करता है। इसके अलावा रात के समय में मेहंदी, ये भी एक बेहद ही कारगर औषधि है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। रात के समय में मेहंदी स्वच्छ पानी में भिगो दें और सवेरे के समय पानी निथार करके पिएं। इस प्रयोग से शरीर में शिथिलता के साथ साथ ही रक्त की सफाई भी होती है। एलर्जी वाले रोगियों के लिए यह बहुत ही हितकारी योग है। यह पानी शरीर से विजातीय द्रव्य को बाहर निकालता है। रक्त में शीतलता बनाए रखने के लिए और चर्म रोगों से सुरक्षा के लिए मेहंदी का पानी पिएं तथा मेहंदी का ग्रीष्म ऋतु में हर प्रकार से उपयोग करें, आपके लिए लाभकारी होगा। भोजन के बाद एक गिलास गन्ने का रस पीने से रक्त साफ होता है। गन्ना नेत्रों के लिए भी हितकारी होता है। रक्त विकार वाले रोगी को चीनी के स्थान पर गुड़ की चाय, दूध, लस्सी इत्यादि किसी भी पेय में गुड़ का सेवन करना लाभदायक होता है। रक्त की गर्मी एवं उच्च रक्तचाप आंवले का मुरब्बा प्रतिदिन प्रातःकाल सेवन करने से ठीक होता है। आंवला रक्त शोधक होता है, इसलिए आप आंवले का सेवन भी कर सकते हैं, ये भी आपके लिए बेहद ही लाभकारी होगा। जी हाँ दोस्तों, तो रक्त को शुद्ध करने के लिए ये थी आसान होममेड रेमेडीज जिनके सहारे आप अपने रक्त को शुद्ध कर सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।